नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel history with Narendra में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम मौर्य काल से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों को देखेंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद। तो आइए करते हैं वीडियो शुरू। पहला जो फैक्ट यहाँ पर दिया गया है, अशोक द्वारा धर्म प्रचार हेतु भेजे गए बौद्ध भिक्षु। तो इसका वर्णन हमें तीसरी जो बौद्ध संगति होती है उसके उसमें इसके बारे में जानकारी मिलती है कि कौन कौन से भिक्षु कहाँ कहाँ पर भेजे गए थे। तो पहला था मंजतिक। मंजतिक को कश्मीर और गंधार में भेजा गया था। महारक्षित को यवन देश में, मंझिम को हिमालय देश में और धर्मरक्षित को अपरांतक में, महाधर्म रक्षित को महाराष्ट्र में। इसके साथ साथ महादेव को महिषमंडल मैसूर में, रक्षित को वनवासी में, सोन तथा उत्तर को स्वर्ण भूमि में और महेंद्र एवं संघमित्रा जो कि अशोक के बेटे और पुत्र थे, पुत्री थी, पुत्र पुत्री थी, उनको श्रीलंका में बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए भेजा गया था। नेक्स्ट जो फैक्ट यहाँ पर दिया गया वो है अशोक के धर्म का स्वरूप क्या था। तो फ्लिट ने इसको राजधर्म बताया, जबकि स्मिथ राधा कुमुद मुखर्जी ने इसको सभी धर्मों की साझी संपत्ति सार्वभौम धर्म बताया। रमाशंकर त्रिपाठी ने सार्वभौम धर्म और शेनाट भंडारकर ने इसे उपासक बौद्ध धर्म, फादर हेरास ने ब्राह्मण धर्म, रोमिला थापर ने अशोक का अपना आविष्कार बताया। नेक्स्ट है पांच सीमांत, जिनका वर्णन हमें अशोक के तीसरे शिलालेख में इनका वर्णन मिलता है। तो पांच सीमांत यूनानी राजा कौन कौन से थे? एंटियोक सीरिया में शासक था, एंटियोक उस समय सीरिया को कहते थे, तो वहाँ पर एंटियोकस द्वितीय थियोस थे। तुर्मे जो कि मिस्र का नाम था, उसमें टोलमी द्वितीय फिलाडेल्फस थे। एंतिकिन या एंतेकिन मैसिडोनिया में शासक एंटीगोनस थे। मगज मग या एपिरस में मगस थे। अलिक सुंदर सिरीन में अलेक्जेंडर या सिकंदर थे। नेक्स्ट है यहाँ पर अर्थशास्त्र में वर्णित अठारह तीर्थों की सूची, इंपॉर्टेंट है ये। ज़्यादातर ये सभी जो मैं पूछ रहा हूँ ये मैच वाले क्वेश्चनों में सुमिलित करने वालों में पूछे जाते हैं। तो समाहर्ता रासव का संग्रह करता था, सन्निधाता कोषाध्यक्ष को कहते थे, सेनापति युद्ध विभाग का मंत्री होता था, युवराज राजा का उत्तराधिकारी, प्रदेष्टा फौजदारी न्यायालय का न्यायाधीश, नायक सेना का संचालक और कार्मांतिक उद्योग धंधों का प्रधान निरीक्षक होता था। इसके साथ साथ व्यवहारिक दीवानी न्यायाधीश था, मंत्री परिषद अध्यक्ष, मंत्री परिषद का अध्यक्ष होता था, दंडपाल सेना की सामग्री जुटाने वाला अधिकारी था, अंतपाल सीमावर्ती दुर्गों का रक्षक होता था।
दुर्गपाल दुर्गों का प्रबंधक, नगारक नगर का प्रमुख अधिकारी होता था। प्रशास्ता राजकीय कागजों को सुरक्षित रखने व राजकीय आज्ञाओं को लिपिबद्ध करने वाला अधिकारी होता था। द्वारिक राजमहलों की देखरेख करने वाला होता था। अंतर्वर्षिक सम्राट की अंगरक्षक सेना का प्रधान होता था। आठविक वन विभाग का प्रधान। अशोक के अभिलेखों में पुरोहित का उल्लेख नहीं मिलता, जबकि चंद्रगुप्त मौर्य के समय वह महत्वपूर्ण एक पद होता था। नेक्स्ट है यहाँ पर मौर्य प्रशासन को पांच प्रांतों यहाँ पर बांटा गया था। चंद्रगुप्त के काल में चार थे, जबकि अशोक के काल में पांच हो जाते हैं। तो इनकी राजधानियाँ, उत्तरापथ की राजधानी तक्षशिला थी, जो उस समय गया शिक्षा के महत्वपूर्ण केंद्र होती थी। दक्षिणापथ की राजधानी स्वर्णगिरी थी। अवंती की राजधानी उज्जैन थी। मध्य देश की राजधानी पाटलिपुत्र, जो कि पूरे साम्राज्य की राजधानी थी। इसके साथ साथ कलिंग की राजधानी तोसली थी। नेक्स्ट भी चलते हैं। नेक्स्ट जो यहाँ पर फैक्ट दिए गए हैं, मौर्य प्रशासन का विभाजन निम्न प्रकार से था। तो साम्राज्य प्रांतों में बटा होता था और प्रांत आगे जिलों में बटे होते थे, जिनको उस समय आहार या विषय कहते थे। स्थानीय आठ गांवों का समूह कहलाता था। द्रोणमुख में चार सौ गांव होते थे, खारफटिक में दो सौ गांव और संग्रहण में दस गांव होते थे। यहाँ पर ये सॉरी हंड्रेड दिया गया, परंतु ये पर यहाँ पर ये गलत है, यहाँ पर और टेन होएगा। तो ग्राम प्रशासन की सबसे छोटी इकाई होती थी। नेक्स्ट है यहाँ पर विभिन्न प्रकार के जो कर मौर्य काल में थे वो भाग, सबसे पहले भाग है भाग कृषकों द्वारा उत्पादित कृषि उत्पादों पर कर होता था। सीता राजकीय व वन्य भूमि से आय पर कर होता था। प्रणय जो कर था वो आपातकालीन कर होता था। बलि एक प्रकार का भूराजस्व था। हिरण्य नगद कर को कहते थे। सेतुबंध राज्य की ओर से सिंचाई का प्रबंध करने हेतु लगाया गया कर था। विष्टि विष्टि बेकार कर को या निःशुल्क श्रम को कहते थे। नेक्स्ट जो यहाँ पर दिया गया वो है मौर्यकालीन सिक्के। कर्षापण, पण, धरण, ये मौर्य काल का सबसे महत्वपूर्ण सिक्का था, चांदी का बना होता था। सुवर्ण निष्क ये सोने के सिक्के थे। मास्क तांबे का सिक्का था। काकणी तांबे का छोटा सिक्का कहलाता था। मौर्यकालीन सिक्के आहत सिक्के या पंचमार्क सिक्के कहलाते थे। नेक्स्ट है अशोक के विभिन्न स्तंभ और उनके ऊपर जिन पशुओं और जानवरों की मूर्ति बनी हुई है उनको जानेंगे। तो सारनाथ के स्तंभ के ऊपर चार सिंह बने हुए हैं, सबसे उत्कृष्ट या सुंदर स्तंभ है मौर्य काल का। लोरिया नंदनगढ़, इसमें एक बैल का जो बैल की मूर्ति बनी हुई है इसके शीर्ष पर। रामपुरवा के स्तंभ पर एक बैल है, वैशाली स्तंभ पर एक सिंह है, एक शेर है, संकीसा के शीर्ष पर एक हाथी है और सांची स्तंभ पर चार सिंह दिए गए हैं। नेक्स्ट है मौर्य साम्राज्य के पतन के कारण दिए गए विभिन्न विद्वानों के द्वारा, हेमचंद्र राय के द्वारा कहा बताया गया है कि अहिंसक एवं शांतिप्रिय की नीति मौर्य साम्राज्य के पतन का कारण थी, जबकि डी कौशाम्बी ने आर्थिक संकट को बताया, हरप्रसाद शास्त्री ने धार्मिक नीति या ब्राह्मण विरोधी नीति को बताया, डी एन झा ने कमजोर उत्तराधिकारी नीति को बताया, जबकि रोमिला थापर ने केंद्रीय प्रशासन या केंद्र का बिल्कुल अति केंद्रीकृत शासन होना मौर्य प्रशासन का या मौर्य साम्राज्य के पतन के कारण बताया और साथ के साथ अप्रशिक्षित अप्रशिक्षित नौकरशाही को भी बताया। यहाँ पर दिए गए हैं मौर्य शासक बिंदुसार के विभिन्न नाम। तो विभिन्न स्रोतों से उनके क्या नाम मिलते हैं? अमित्रो चेटस, ये यूनानी लेखकों के द्वारा उनका नाम दिया गया है। अमित्रघात संस्कृत ग्रंथ एवं फ्लेट के द्वारा दिया गया है। अमित्रोकेटस अमित्रोकेडस ये स्ट्रेबो के द्वारा दिया गया है। मद्रसार वायु पुराण में बताया गया है। सिंह सहन जैन ग्रंथों में बताया गया है, जबकि बिंदुपाल फाया पियोन चुलिन ये चीनी ग्रंथ के द्वारा इसको बिंदुपाल बताया गया है। नेक्स्ट है अशोक के विभिन्न नाम एवं उपाधियां। तो अशोक व्यक्तिगत नाम जिसका उल्लेख मास्की, गुर्जरा, नेट्टूर और उद्गेलम अभिलेखों में उसका जो व्यक्तिगत नाम अशोक है उसका वर्णन किया गया है। सबसे पहले मास्की से 1915 ईस्वी में अशोक का नाम पढ़ा गया। तो दूसरी उसकी उपाधियां थी वो देवनाम प्रिय राज की उपाधि थी, प्रियदर्शी ये आधिकारिक नाम था। मगध का राजा ये भाबरू अभिलेख में इसका वर्णन किया गया है। साथ ही भाबरू अभिलेख में धम जो बौद्ध धर्म के तीन रत्न हैं, बुद्ध धम्म संघ, इनका वर्णन भी साथ के साथ दिया गया है। अशोक मौर्य ये जूनागढ़ अभिलेख में जो कि रुद्रदमन रुद्रदमन के द्वारा लिखित है, संस्कृत भाषा का पहला अभिलेख। अशोकवर्धन ये पुराणों में बताया गया है। यूनानी स्रोतों में अशोक का नाम नहीं दिया गया है। तो आज की वीडियो में इतनी फैक्ट्स। साथियों अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथियों के साथ भी शेयर करें। धन्यवाद।